Hello students, welcome to study with concepts. So जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम लोग यहाँ पर नंबर सिस्टम की क्लासेस कर रहे हैं और हम लोगों ने यहाँ पर नंबर सिस्टम की पांच क्लासेस देख चुकी है, है ना। टोटल हमने यहाँ पर फाइव पार्ट्स देख चुके हैं अभी तक, फाइव पार्ट्स देख चुके हैं अभी तक नंबर सिस्टम के। आज हम लोग यहाँ पर पार्ट सिक्स देखेंगे। सो, जिन स्टूडेंट्स ने पार्ट फाइव मतलब टोटल पहले के पांच पार्ट नहीं देखे हैं, मैं उनसे रिकमेंड करूंगा भैया कि सबसे पहले आप ये पांच पार्ट देख लीजिएगा, यहाँ से आप लोग बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिएगा, फिर उसके बाद ये पार्ट सिक्स देखिएगा। क्लियर? चलिए, सो देखो, क्लास स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, है ना, और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। आज हम लोग यहाँ पर देखेंगे सक्सेसिव डिवीजन टॉपिक। सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट जानेंगे, फिर उसके हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। क्लियर? देखिए, सक्सेसिव डिवीजन हिंदी में हम इसे क्या कहेंगे? क्रमागत विभाजन। क्या कहेंगे? क्रमागत विभाजन। क्लियर? ये हम लोग कहते हैं सक्सेसिव डिवीजन को क्या कहेंगे? क्रमागत विभाजन। अब ये क्रमागत विभाजन होता क्या है, सबसे पहले तो इस चीज को समझिए। सक्सेसिव मींस एक के बाद एक, है ना, मींस लगातार एक के बाद एक आप क्या कर रहे हो, नंबर से डिवाइड कर रहे हो, सक्सेसिवली आप डिवाइड कर रहे हो, है ना। चलो अब एक क्रमागत विभाजन क्या है समझिएगा। देखिए, फॉर एग्जाम्पल मैं 50 को डिवाइड कर रहा हूं किससे? तीन से। क्लियर? सो यहां पर कितना हो जाएगा, 16 इंटू थ्री फोर्टी एट, सो रिमाइंडर आ गया टू। क्लियर? अब मैंने इस 16 को मैंने क्या किया, 5 से डिवाइड किया, सो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, रिमाइंडर कितना आया 1। अब मैंने इस 3 को मैंने 2 से डिवाइड किया, सो टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर कितना आया 1। सो यहां पर, यहां पर मैंने कंटिन्यूसली डिवाइड किया है, सक्सेसिवली डिवाइड किया है, सबसे पहले 3 से, फिर 5 से, फिर 2 से। सो हमने यहां पर डिवाइजर, डिवाइजर मीन्स क्या, डिवाइजर मीन्स भाजक, हमने यहां से भाजक लिया है सबसे पहले 3, फिर 5 एंड 2। सो ये क्या हो गया, ये सक्सेसिवली डिवाइड हो गया कि सबसे पहले 3 से किया, फिर 5 से, फिर 2 से, मींस एक के बाद एक आपने डिवाइड किया नंबरों से। सो ये क्या हो गया, सक्सेसिवली डिविजन्स हो गए हमारे। ये क्या हो गया, सक्सेसिवली डिवीजन 3, 5 एंड 2, जिसका रिमाइंडर कितना आता है, जिसका रिमाइंडर कितना आ रहा है, मीन्स शेष फल कितना आ रहा है, तो शेष फल आ रहा है हमारे पास कितना, सबसे पहले 2, फिर 1, फिर 1।
रेस्पेक्टिवली, क्रमशः, है ना, क्रमशः रेस्पेक्टिवली मींस, रेस्पेक्टिवली मींस जब मैं 3 से डिवाइड किया था तो रिमाइंडर 2 आया, 5 से डिवाइड किया था तो रिमाइंडर 1 आया, 2 से मैंने भाज किया, भाज, अ, डिवाइड किया तो शेषफल 1 आया, रिमाइंडर 1 आया। क्लियर? अब ये चीज तो फॉर्मेट हो गया किसका, question का। question आपको ऐसा दिया रहता है, आपको डिवाइजर दिया रहेगा, रिमाइंडर पूछा, अ, रिमाइंडर दिया रहेगा। question में आपको डिवाइजर दिया रहेगा, रिमाइंडर दिया रहेगा। अब आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि वो नंबर बताओ जिससे डिवाइड आप कर रहे थे, जिसको आपने डिवाइड किया है। तो अब हमें कैसे ना कैसे 50 लाना है, हमें नहीं पता अभी, हमें तो question में सिर्फ और सिर्फ डिवाइजर और रिमाइंडर दिया है, हमें ये नहीं पता कि आपने डिवाइड किससे किया था उस नंबर को। क्लियर? मतलब आपने किस नंबर को आपने डिवाइड किया था। तो अभी तो यहाँ पर 50 लिखा है इसलिए हमें पता है, लेकिन अगर question में तो हमें ये चीज़ निकालनी है तो हम कैसे निकालेंगे, मैं आपको यहाँ पर बेसिक बता देता हूँ। देखिए, कभी भी आपको यहाँ पर अगर निकालने को कह दे कि वो नंबर कौन सा था जिसको आपने डिवाइड किया था, सो आप क्या करेंगे यहाँ पर, आप यहाँ पर एक बार ये जो डिवाइजर्स हैं आपके ये लिख लेंगे 3 5 2, ये जो रिमाइंडर है ये आप लोग लिख लेंगे 2 1 1। अब यहाँ पर क्या करेंगे, अब ये दोनों को आप प्लस करेंगे। सो प्लस करने पर 2 प्लस 1 कितना आ रहा है, 3। अब इस 3 को क्या करेंगे आप, इस 5 से मल्टीप्लाई करेंगे। सो 5 थ्री ज़ा 15। अब इस 15 में इस प्लस कर देंगे इस 1 को, सो कितना हो जाएगा 16। अब इस 16 को आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे इस 3 से, सो 16 इंटू 3 48। अब इस 48 को प्लस 2 से ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा 50। सो देखो ये हमारे वो तीनों नंबर आ गए जिससे हमने डिवाइड किया था। ये देखो सबसे पहले हमने 50 से किया था, यही हमसे question में पूछा, हमने 50 से किया था, ये देखो 50 आ रहा है। फिर हमने 16 से डिवाइड किया, ये देखो 16 आ रहा है। फिर हमने 3 से डिवाइड किया, ये देखो 3 आ रहा है। क्लियर हो गया। ये सक्सेसिव डिवीजन है। सक्सेसिव डिवीजन का सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि आप कंटिन्यूसली किसी नंबर से आप डिवाइड कर रहे हो, इतना नंबर आप प्राप्त कर रहे हो। यदि इसी सेम नंबर को यदि आप सपोज कोई दूसरे नंबर से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, बस ये बताना है और कुछ भी नहीं। क्लियर? क्लियर है? चलो अब ये चीज़ अगर नहीं समझ में आई है तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी हम question करेंगे तो आपको और अच्छे से यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए देखिए, देखिए question देखते हैं हम। question देखेगा, a number is successively divided by 12 and 15 and their remainders is 4 and 6 respectively. Find the remainder when the same number is divided by 180. एक संख्या क्रमिक रूप से मींस क्रमागत रूप से 12 और 15 से विभाजित होती है तो उनका जो शेषफल आता है वो 4 और 6 आता है। यदि उसी संख्या को मैं 180 से विभाजित कर दूं तो शेषफल क्या होगा? बहुत इजी question है। देखो सक्सेसिवली डिवाइजर जहां पर भी लिखा आ जाए question में तो हमें सबसे पहले यहां पर लिखना है डिवाइजर, क्या क्या है, 12 और 15। फिर हमें यहाँ पर लिखना है रिमाइंडर 4 एंड 6। अब सबसे पहले तो हम उस नंबर को जानेंगे कि वो नंबर था कौन सा भैया जिससे डिवाइड किया था। सो वो नंबर कौन सा है देखते हैं कैसे करेंगे। वो नंबर सबसे पहले हम निकाल रहे हैं कि डिवाइड किससे किया था, 12 और 5 को, तब जाके 4 और 6 रिमाइंडर आया था। वो नंबर है कौन सा, तो देखो 15 और 6 को आपने ऐड किया तो ये कितना आ रहा है भैया, 21, आ, है ना। 21 को अब आप क्या करोगे, इस 12 से मल्टीप्लाई करोगे। सो 21 को आप 12 से यहाँ पर मल्टीप्लाई करोगे, सो यहाँ पर कितना हो जाएगा। अब देखो इसको भी करने का तरीका है। अब इस 21 को आपको 12 इंटू ट्वेंटी वन करना है, तो आप क्या करेंगे, आप इस 12 को कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, देखो 20 प्लस 1 करके। क्लियर। अब 12 दूनी 24 हमें पता है और एक जीरो लगा देना, सो 240 प्लस 12 इंटू 1 कितना हो जाएगा, 12। सो ये तरीका है समय बचाने का। क्लियर हो गया। सो 252 आ गया। अब इस 252 में हम क्या करेंगे, इस 4 को हम ऐड कर देंगे। सो 252 प्लस 4 कितना हो जाएगा, 256, 256। सो बस वो नंबर कौन सा है, 256 है, जिसको आपने 12 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर 4 मिला। फिर आपने जो क्वोशेंट आया होगा, है ना, जो आपका भागफल आया होगा, है ना, मीन्स कौन सा आया होगा भागफल, 15, है ना, तो उसको आपने फिर इससे डिवाइड किया होगा तो आपका यहाँ पर रिमाइंडर कितना आया होगा फिर 6। क्लियर। तो वो नंबर कौन सा है, 256 है। अब हमें क्वेश्चन ये कह रहा है यदि उसी संख्या को, उस संख्या मीन्स कौन सी, जो अभी हमारी आई है, जिस नंबर से हमने डिवाइड किया था, मीन्स 256, उस 256 को यदि आप 180 से डिवाइड करोगे तो आपको रिमाइंडर क्या मिलेगा, बस ये बताना है। तो करके देख लो, 256 को डिवाइड करो 180 से, सो 180 इंटू वन, वन एट्टी, रिमाइंडर 6, ये हो जाएगा 15, सो ये हो जाएगा 7, है ना। सो रिमाइंडर कितना आ गया, 76 आ गया। है कहीं ऑप्शन में? बिल्कुल है, ऑप्शन बी हो गया करेक्ट। क्लियर है? नहीं आया समझ में, दोबारा बताऊं क्या करना था, देखिएगा दोबारा समझिए, चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, भले मैं इसको 10 बार क्यों ना बताऊं, लेकिन चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। जहां पर भी क्वेश्चन करने का तरीका सुनो सक्सेसिव डिवीजन का, कभी भी क्वेश्चन में क्र-, संख्या क्रमिक रूप से या फिर सक्सेसिवली डिवाइजर लिख लिया जाए या सक्सेसिवली डिवाइडेड बाय अगर लिखा आ जाए क्वेश्चन में, तो समझ जाना मैंने सिर्फ यहाँ पर पहला काम तो यही करना है, डिवाइजर लिखना है 12 और 15, फिर उसके बाद रिमाइंडर दिया है 4 और 6, ये लिख लेना है 4 और 6, है ना। फिर यहाँ पर हमें क्या करना है, इन्हें ऐड करना है। सबसे पहले तो नंबर बताना है कि वो नंबर कौन सा है जिससे डिवाइड किया है 12 और 15 को, तब जाके रिमाइंडर 4 और 6 आया था। सो सबसे पहले हम वो नंबर निकालेंगे कि वो नंबर कौन सा है। सो 15 और 6 कितना हो जाएगा, 21। इस 21 को हम लोग यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे 12 से, और प्लस कर देंगे फोर से। सो ट्वेंटी वन इंटू ट्वेल्व कितना, ये हमने क्या किया यहाँ पर प्लस किया, यहाँ हमने इंटू किया। सो ट्वेंटी वन इंटू ट्वेल्व यहाँ से कितना two fifty two, two fifty two plus five कितना, two fifty two plus four, two fifty six. So वो नंबर आ गया हमारा टू फिफ्टी सिक्स। अब question में क्या ये कहा है कि उसी संख्या को, उसी संख्या मीन्स ये वाली है ना। सो 256 को यदि आप 180 से विभाजित करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, शेषफल क्या आएगा। सो अभी मैंने आपको निकाल के बताया था रिमाइंडर कितना आ रहा था छिहत्तर, शेषफल कितना आएगा छिहत्तर। ऑप्शन बी हो गया करेक्ट। ऐसा question आता है सक्सेसिव डिवीजन से। क्लियर हो गया। अगले question की ओर चलें, अगला question देख लो क्या है। सेम वही चीज, मैंने question पढ़ने की भी अब जरूरत नहीं है यहाँ तक, कहाँ तक, एटलीस्ट यहाँ तक तो मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है। सक्सेसिव डिवाइजर लिखा है, मैंने लिखा divisor छः सात आठ, then there remainder is, remainder दे रखा है तीन पाँच चार। सबसे पहले तो हमारी वही मेथड लगाओ, आठ प्लस चार हो जाएगा बारह, बारह इंटू सम, हमने यहाँ पर क्या किया प्लस, यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर अब हम लोग क्या करेंगे इंटू, क्लियर। सो बारह इंटू कितना करेंगे, सॉरी बारह इंटू सेवन हम यहाँ पर कितना कर देंगे,
होल स्क्वायर। इसको और सिंप्लीफाई करके मैं लिख सकता हूँ इसको दो बार प्रोडक्ट फॉर्म में, तो four x minus two y plus three z into.
ये कहाँ से आ गया, हाँ बारह इंटू सेवन अगर हम यहाँ पर करेंगे तो कितना आ गया eighty four, eighty four plus five यहाँ से हम करेंगे तो कितना आ जाएगा एट्टी नाइन। क्लियर। अब इस 89 को अब हम लोग क्या करेंगे, इस सिक्स से यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे। सो 89 इंटू सिक्स कितना हो जाएगा फाइव थर्टी फोर, और फाइव थर्टी फोर में प्लस यहाँ पर क्या कर दो थ्री कर दो, तो कितना आ जाएगा फाइव थर्टी सेवन। सो वो नंबर आ गए हमारे पास, क्लियर, फाइव थर्टी सेवन। क्लियर। अब मैंने question में ये कहा है कि what will be the last remainder if the last such number is divided successively by eight seven six. मतलब ये जो आपका ये जो नंबर आया है, है ना, ये जो डिविडेंड आया है, ये तो ये जो भाज्य आया है, इसको आप सबसे पहले डिवाइड करो आठ से, किससे, आठ से, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पर, आ, किससे कर लें यहाँ पर सिक्स, है ना, तो ये हो जाएगा यहाँ पर फोर्टी एट। क्लियर। ये कितना हो गया यहाँ पर forty eight. सो fifty three minus forty eight कितना हो जाएगा यहाँ से फाइव, और यहाँ पर हो गया सेवन। सो ये हो जाएगा सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, यहाँ से रिमाइंडर आया वन। फिर अब क्या हो जाएगा, अब इस क्वोशेंट को, है ना, अब इस क्वोशेंट को मीन्स इस भागफल को अब आप डिवाइड करोगे किससे, अगले वाले नंबर से, किससे, सेवन से। सो यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी थ्री। सो रिमाइंडर यहाँ पर कितना आया चार। अब इस क्वोशेंट, अब ये जो भागफल आया है इसको आप मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड करोगे इस छः से। सो नाइन को आप डिवाइड करोगे छः से, सो सिक्स वन ज़ा सिक्स, रिमाइंडर आ गया तीन। तो मुझसे यहाँ पर क्या पूछा था, लास्ट रिमाइंडर पूछा था। सो मैंने लास्ट रिमाइंडर बता देना है, क्या है, तीन है। क्लियर। सो ऑप्शन थ्री हो जाएगा यहाँ से करेक्ट। बहुत ईजी है सक्सेसिव डिवीजन। अब ये चीज़ हमने क्यों करी, आपने 57 आपका जो आ गया है इसको आपने 8 से क्यों डिवाइड किया, क्योंकि question में ही कहा है कि भाई आपको डिवाइडेड सक्सेसिवली करना है, एक के बाद एक क्रम क्रमागत में, है ना। आपने 537 को आपने 8 से डिवाइड करोगे, फिर जो क्वोशेंट आएगा उसको आप 7 से करोगे, फिर जो क्वोशेंट आएगा मीन्स जो भागफल आएगा उसको आप फिर, अ, 6 से करोगे। क्लियर? तो जो रिमाइंडर आ जाएगा वो हम बता देंगे, क्योंकि हमसे लास्ट रिमाइंडर पूछा था। अगर वो रिमाइंडर्स पूछता कि रिमाइंडर्स क्या आ रहे हैं, सो 1 कॉमा 4 कॉमा 3, लेकिन उसने सिर्फ और सिर्फ लास्ट रिमाइंडर पूछा, तो आंसर क्या हो गया 3। क्लियर है? ऐसे करना है भैया इन क्वेश्चनों को। क्लियर? एक और क्वेश्चन देख लो। मैंने क्वेश्चन पढ़ा, सक्सेसिवली डिवाइडर, अ, डिवाइजर लिखा है, मैंने देख लिया 3 कॉमा 5। क्लियर? उसके बाद रिमाइंडर यहाँ लिखा है, सो रिमाइंडर मैंने यहाँ ले लिया 1 कॉमा 2। मैंने अपनी मेथड लगानी है, 5 प्लस 2 कितना हो गया 7, 7 को मल्टीप्लाई करूंगा 3 से 21, 21 प्लस 1 कितना हो जाएगा 22, नंबर आ गया 22। अब what will be the remainder is divided by 15। अब रिमाइंडर क्या होगा यदि मैं इस 22 को 15 से डिवाइड कर दूं तो, तो भाई 15, अब 22 को आप 15 से डिवाइड करोगे तो 15 वन ज़ा 15, रिमाइंडर कितना आएगा 7 आएगा। यही तो पूछा है उसने। ऐसे करना है इन क्वेश्चनों को, यही exam में पूछता है, सक्सेसिव डिवीजन से यही क्वेश्चन बनता है। और आपको जान के खुशी होगी कि SSC CGL में भी यही लेवल का क्वेश्चन आता है सक्सेसिव डिवीजन से। क्लियर? क्लियर है? बस एक, एक पैटर्न है उसका कि वो क्या करता है, वो डिवाइजर्स को, अ, या फिर रिमाइंडर को रिवर्स करने को बोल देता है, है ना, रिवर्स करने को बोल देता है, तो वो आप लोगों के इसमें आएगा नहीं, इसलिए मैं वो वाला कंसेप्ट आपको बता नहीं रहा हूँ। क्लियर? नहीं तो सक्सेसिव डिवीजन का एक और पैटर्न है कि वो क्या करता है, डिवाइजर को आपको रिवर्स करने को बोल देगा, अब निकाल के बताओ, है ना, इस प्रकार से। तो वो वाला कंसेप्ट आपके, आ, इसमें नहीं आएगा, इसलिए आप इस चीज़ से निश्चिंत रहिए। बट अगर आप लोग कहेंगे तो वो वाला भी मैं क्वेश्चन आपको करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? चलिए सो आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन में आपको होमवर्क दूं क्या? एक क्वेश्चन में आपको होमवर्क देता हूं इसी पैटर्न पर बेस्ड। मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं लिखना है, मैंने सिर्फ आपको डिवाइजर देना है। डिवाइजर है हमारे पास 11 7 9, क्लियर, और रिमाइंडर है हमारे पास 1 4 और 8, ठीक है। जब आप इसको यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपको एक नंबर मिलेगा ना, तो वो नंबर को आपको क्या करना है, सक्सेसिव डिवाइड करना है, आपको सक्सेसिव डिवीजन करना है। किससे? सक्सेसिव डिवीजन, कर, क्रम क्रमागत विभाजन करना है, किससे? 5 6 एंड 7 से। तो आपको बताना है कि रिमाइंडर्स क्या आएंगे, रिमाइंडर्स क्या आएंगे, है ना। तो 3 रिमाइंडर्स आएंगे, तो वो आप लोगों को बताना है कि क्या क्या आएंगे। क्लियर? ऑप्शन चाहिए, ऑप्शन दे दूं, चलिएगा मैं ऑप्शन दे रहा हूं यहाँ पर। Option A 2 1 3, option B 2 0 four, option C four zero three, option D three two four. Clear? ये आपके पास ऑप्शंस हैं। अब आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। अगर सक्सेसिव डिवीजन अगर समझ में नहीं आया है, क्रमागत विभाजन अगर समझ में नहीं आया है, तो आपको कुछ भी नहीं करना, आपको सिर्फ कमेंट बॉक्स में लिखना है कि सर ये सक्सेसिव डिवीजन या फिर क्रमागत विभाजन समझ में नहीं आया, इसको आप दोबारा से समझा दो। तो फिर मैं इसको नेक्स्ट क्लास में और अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको ये चीज़ क्लियर हो जाए। बस आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ कमेंट करके बोलना है कि सर ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा, ये टॉपिक ही समझ में नहीं आ रहा है सक्सेसिव डिवीजन, आप इसको प्लीज़ दोबारा समझा दो। तो मैं बिल्कुल इसको नेक्स्ट क्लास में यहाँ पर और अच्छे तरीके से समझा दूंगा। क्लियर? चलिए, अब ये आपके पास क्वेश्चन था, है ना, इसका आपको आंसर देना है। ये चार ऑप्शन है, इनमें से बताना है क्या होगा। कमेंट बॉक्स में आप इन क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Find the greatest four digit number which is exactly divisible by divisible by 88। अब देखिएगा, चार अंकों की, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जो 88 से विभाजित हो जाए। सो चार अंकों की सबसे पहले तो आप ये देखो कि बड़ी संख्या होती कौन सी है। सो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है 9999, है ना। सो 9999 को यदि मैं 88 से डिवाइड करूं, यदि मैं 88 से डिवाइड करूं तो मुझे यहाँ पर क्या मिलेगा, 88 वन ज़ा 88, रिमाइंडर यहाँ पर हो जाएगा 11, ये 9, सो 88 वन ज़ा 88, यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 139। सो ये हो जाएगा यहाँ पर अब कितना, 88 इंटू थ्री कर लो क्योंकि एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है ना, उसी के आसपास आएगा, तो ये हो जाएगा 264। सो यहाँ पर हमारे पास रिमाइंडर कितना आ गया, यहाँ पर हमारे पास रिमाइंडर आ गया 55। क्लियर? अब ये जो रिमाइंडर आया है ये क्या है, ये एक प्रकार का एक्स्ट्रा नंबर हो गया। ये एक प्रकार का क्या हो गया, एक्स्ट्रा नंबर। मीन्स यदि मैं इस 9999 में से यदि मैं इस 55 को घटा दूं तो मुझे वो लार्जेस्ट नंबर, वो सबसे बड़ा नंबर 4 डिजिट का मिल जाएगा जो 8 से डिवाइड होता है, ए, सॉरी 88 से डिवाइड होता है। तो करके देखो, ये हो जाएगा यहाँ पर 4, ये हो जाएगा 4, ये है 9 9। सो 9 9 4 4 वह नंबर है जो 4 संख्या का सबसे बड़ा नंबर है जो 88 से डिवाइड होता है। क्लियर? अब 9944 के बाद अगला नंबर कौन सा होता, वो तो फिर पाँच या छः जितनी भी डिजिट का होता फिर तो वो उतनी डिजिट का हो जाता, लेकिन हमें तो चार अंकों का सबसे बड़ा नंबर पूछा था। सो हमने क्या किया, हमने चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी होती है पहले तो हमने वो देखा, तो वो होती है नाइन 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 नाइन, उसको हमने अट्ठासी से डिवाइड किया तो हमारे पास रिमाइंडर आ गया पचपन। ये रिमाइंडर आया है, इसका मतलब यदि मैं इस नाइन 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 में से अदर मैं यदि मैं पचपन को घटा दूँ तो मुझे वो फोर डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर मिल जाएगा जो कि अट्ठासी से डिवाइड होता है, और यही अट्ठासी से डिवाइड होने वाला नंबर यही फोर डिजिट का लार्जेस्ट नंबर है। सो नाइन नाइन फोर फोर है कहीं ऑप्शन में? बिल्कुल है, ऑप्शन सी हो गया करेक्ट। क्लियर है, ऐसे करना है इस question को। अगला question देख लो। अगला question, find the four digit, find the greatest four digit number exactly divisible by twelve, fifteen, eighteen and twenty seven. So भैया हमें यहाँ पर ये बताना है कि आ, चार डिजिट का सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा जो कि बारह, पंद्रह, अठारह और सत्ताईस इन चारों से डिवाइड हो। सो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि चार डिजिट का सबसे बड़ा नंबर होता कौन सा है। सो चार डिजिट का सबसे बड़ा नंबर होता है nine thousand nine hundred ninety nine. अब हमें यहाँ पर चेक करना है कि बारह, पंद्रह, अठारह और सत्ताईस से ऐसा कौन सा नंबर है कि इन चारों में से डिवाइड हो और वो ग्रेटेस्ट फोर डिजिट का नंबर हो। तो अब हम अलग-अलग लेके तो यहाँ पर करेंगे नहीं, हमारे पास इतना समय ही नहीं है। तो हम क्या करेंगे, दोनों को सा-, चारों को साथ में ले लेंगे। और यदि आप कभी भी आप किसी भी नंबर को साथ में लेते हो, साथ में मिलाते हो, तो आप हमेशा क्या करते हो दादा, एलसीएम लेते हो। क्या लेते हो, एलसीएम। सो यहाँ पर हमने एलसीएम ले लेना है, ये हो जाएगा फोर फाइव सिक्स नाइन, फिर यहाँ पर हो जाएगा three four five two three, फिर यहाँ पर हो जाएगा three four five two one, फिर यहाँ हो जाएगा टू, ये हो जाएगा टू फाइव वन वन, फिर यहाँ हो जाएगा टू, ये हो जाएगा वन फाइव वन वन, फिर यहाँ हो जाएगा फाइव। सो ये three into three into three twenty seven, twenty seven two into two means twenty seven into four and twenty seven into four into five. So यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, एलसीएम। यहाँ पर हमारा एलसीएम आ गया है फाइव फोर्टी। क्लियर, फाइव फोर्टी। अब इस फाइव फोर्टी को हम नाइन नाइन नाइन, हम नाइन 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 से फाइव फोर्टी को डिवाइड करेंगे। सो यहाँ पर हो जाएगा फाइव फोर्टी वन ज़ा फाइव फोर्टी। सो रिमाइंडर यहाँ कितना आ जाएगा, रिमाइंडर यहाँ आ जाएगा, ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा पाँच और ये हो जाएगा चार, है ना। फिर यहाँ पर हम नाइन लिखेंगे, फिर उसके बाद ये हो जाएगा फाइव फोर्टी इंटू एट कर लो। सो फाइव फोर्टी इंटू एट हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगा, four three two zero, four three two zero. So यहाँ पर रिमाइंडर कितना आ गया, नाइन सेवन, ये हो जाएगा टू, कितना आ गया, टू सेवेंटी नाइन आ गया। ये टू सेवेंटी नाइन रिमाइंडर आ रहा है, इसका मतलब ये टू सेवेंटी नाइन क्या है, एक्स्ट्रा नंबर है। यदि मैं इस नाइन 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 में से इस टू सेवेंटी नाइन को यदि मैं माइनस कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि वो नंबर कौन सा है जो 4 डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर है, और यही 4 डिजिट का नंबर 12 से भी डिवाइड होता है, 15 से भी होता है, 18 से भी होता है और 27 से भी होता है। क्लियर? सो वो नंबर कौन सा है? 9720 है कहीं ऑप्शन में? बिल्कुल है, ऑप्शन बी हो गया यहाँ से करेक्ट। समझ में आया? ऐसे ही सारे क्वेश्चनों को सॉल्व करना है। अब ये तो हम लोग ग्रेटेस्ट नंबर की बात करें, अब स्मॉलेस्ट भी जानना ज़रूरी है, लेकिन उसके पहले मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ। Find the greatest 5 digit number which is exactly divisible by 777। 5 अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी जो 777 से डिवाइड होगी। अब यहाँ पर अभी हम लोग क्या कर रहे थे, 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या देख रहे थे, अब 5 अंकों की करना है। तो पहले तो आप ये देख लो कि 5 अंकों की सबसे बड़ी संख्या है कौन सी, तो वो है कौन सी, 99999। क्लियर? अब जो मेथड हमने यहाँ यूज़ करी है वही मेथड यहाँ लगा देना, आंसर आ जाएगा। ये आपके लिए होमवर्क है, होमवर्क का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। क्लियर? क्लासेस अगर अच्छी लग रही हो तो अभी से लाइक करिएगा भैया, है ना। सबसे पहले क्लास को लाइक कर दो, फिर आगे के हम लोग क्वेश्चंस देखेंगे। चलो लाइक कर दिए, चलिए अब हम क्वेश्चंस देख रहे हैं। अगला, find the smallest 4 digit number is exactly divisible by 7। 4 digit का स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा होगा जो कि 7 से डिवाइड हो जाए। सो 4 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर सबसे पहले तो जानो होता कौन सा है, तो 4 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर होता है 1000, है ना। 4 डिजिट का हो गया। अब इसको हम क्या करेंगे, 7 से डिवाइड करेंगे। सो सेवन वन ज़ा सेवन, रिमाइंडर आ गया 3 0, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर आ गया 2 और ये 0, सो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर आ गया 6। क्लियर? अब ये देखो, यदि मैं इस 1000 में से इस 6 को मैं माइनस करूंगा, है ना, जैसे कि हम पहले करते थे, ये 6 क्या आ गया, एक एक्स्ट्रा नंबर आ गया, इसको मैं इस 1000 से माइनस करूंगा तो मुझे यहाँ पर क्या मिल जाएगा, मुझे यहाँ पर मिल जाएगा कितना, 994। तो 994 बिल्कुल 7 से एग्जैक्टली डिवाइड होता है, बिल्कुल होता है, मैं कह रहा हूँ बिल्कुल होता है, सही है। लेकिन ये तो 3 डिजिट का नंबर हो गया, हमें तो 4 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर चाहिए। ये तो 3 डिजिट का हो गया, हमें तो 4 डिजिट का चाहिए। तो हम इसमें क्या कर देंगे, इस 994 में किससे होना चाहिए, 7 से ना, तो बस इस 7 को क्या कर दो, ऐड कर दो, तो पता चल जाएगा हमें कि स्मॉलेस्ट 4 डिजिट का नंबर कौन सा होगा। तो seven plus four eleven, nine plus one ten and nine plus one ten, so 1001। देख रहे हैं आप, 1001, ये 4 डिजिट का नंबर हो गया। तो ये वही 4 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर है जो कि 7 से एग्जैक्टली डिवाइड होता है। सो ऑप्शन में कहाँ पर है, ऑप्शन में बी में है। So 1001 is the correct answer of this question. अरे समझ में आया क्या पढ़ा दिया मैंने, इतनी देर से क्या पढ़ा दिया।
समझ में आया कैसे क्या करते हैं इन क्वेश्चनों को सॉल्व? बस आपने अगर ये पता है कि लार्जेस्ट फोर डिजिट का नंबर कौन सा है, स्मॉलेस्ट फोर डिजिट का नंबर कौन सा है, है ना, तो आप लोग क्वेश्चन को कर लोगे। अगर आप ये चीज़ समझ पा रहे हो कि भाई रिमाइंडर जो आ रहा है वो एक्स्ट्रा है, उसको घटा दो, तो आप लोग क्वेश्चन को कर लोगे। क्लियर हो गया? क्लियर है? ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा, the least number which when divided by 48, 64, 90, 120 will leave the remainders 38, 54, 80, 110 respectively. सबसे छोटी संख्या बताएं जो 48, 64, 90 और 120 से विभाजित होने पर क्रमशः 38, 54, 80, 110 शेषफल देगी। सो देखो, कभी भी क्वेश्चन में लीस्ट नंबर पूछा हो, ध्यान से सुनिएगा, कभी भी अगर इस पैटर्न का क्वेश्चन आ गया तो कभी भी अगर आपसे लीस्ट नंबर पूछा हो और डिवाइजर ज़्यादा दिए हों और रिमाइंडर्स भी उतने ही दिए हों, वो तो ये तो कॉमन सेंस की बात है, जितना डिवाइजर होंगे उतने ही रिमाइंडर होंगे, और हमसे फिर वो नंबर पूछ रहा हो कि वो नंबर कौन सा होगा, तो कि आप जब 48 से आप डिवाइड कर रहे हो तो रिमाइंडर 38 मिल रहा है, 64 से डिवाइड कर रहे हो उस नंबर को तो 54 रिमाइंडर मिल रहा है, 90 से उस नंबर को डिवाइड कर रहे हो तो 80 रिमाइंडर मिल रहा है, और 120 से आप डिवाइड कर रहे हो तो 110 रिमाइंडर मिल रहा है। तो कभी भी अगर ऐसी चीज़ पूछ लिया जाए और लीस्ट नंबर पूछा जाए तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर क्या करेंगे, आप सबसे पहले तो यहाँ पर एक्स्ट्रा यहाँ पर देख लो क्या है, 48 माइनस अड़तीस, उसके बाद 64 माइनस 54, उसके बाद 90 माइनस 80, देन उसके बाद 120 माइनस 110। आप इत, ये कितना हो जाएगा, ये भी 10 आ गया, ये भी 10 आ गया, ये भी 10 आ गया, ये भी 10 आ गया। अब आपने क्या करना है, अब आपने यहाँ पर एलसीएम ले लेना है, किसका, डिवाइजर का। डिवाइजर क्या है, 48। अब देखो एलसीएम अब हम यहाँ पर क्यों ले रहे हैं, क्योंकि एक तो हमसे यहाँ पर लीस्ट नंबर पूछा जा रहा है, है ना, लीस्ट, तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, एलसीएम। सो 48, 64, 90 और 120 का आप क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। सो एलसीएम लेने पर यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका, एलसीएम लेने पर आ जाएगा, जब आप इसको निकालेंगे एलसीएम, एलसीएम तो निकाल लोगे, तो एलसीएम यहाँ पर आपका आ जाएगा 2880। अब यहाँ पर क्या करेंगे आप, अब यहाँ पर आप इस डिवाइजर और इस रिमाइंडर का यहाँ पर आप डिफरेंस बता देंगे, कितना है, माइनस टेन है ना सब जगह, तो बस यहाँ से माइनस टेन कर दो, कितना आ जाएगा 2870। बस यही हो गया वो नंबर, यही वो नंबर है जिससे आप 48 को, यही वो नंबर है, ऐसा समझो डायरेक्ट, यही वो नंबर है 2870 कि जब आप 48 से डिवाइड कर रहे हो तो आपको रिमाइंडर 38 मिल रहा है।
यही वो नंबर है 2870 कि आप जब इसको चौंसठ से डिवाइड कर रहे हैं तो आपको रिमाइंडर, आपको शेषफल जो है वो चौवन मिल रहा है। यही वो नंबर है 2870 जिसको आप 90 से डिवाइड कर रहे हो तो रिमाइंडर 80 मिल रहा है। यही वो नंबर है 2870 जिसको आप 120 से डिवाइड कर रहे हो तो 110 क्या मिल रहा है, रिमाइंडर मिल रहा है। तो हमने यहाँ पर माइनस क्यों किया, ताकि हम एक्स्ट्रा जो रिमाइंडर आ रहा है, एक्स्ट्रा जो नंबर आ रहा है, सॉरी रिमाइंडर नहीं, एक्स्ट्रा जो नंबर आ रहा है उसको हम घटा सकें। तभी तो हम बता पाएंगे कि भैया रिमाइंडर इन दोनों के बीच 48 से डिवाइड करने पे 38 आ रहा है, 64 से डिवाइड करने पे 54 आ रहा है, इस प्रकार से। क्लियर हो गया। सो 2870 हो जाएगा इस question का आंसर। अगला question देखो, सेम वही पैटर्न का question है, बस यहाँ पर ग्रेटेस्ट नंबर पूछा है। क्या पूछा है, ग्रेटेस्ट नंबर। सो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर कभी भी ग्रेटेस्ट नंबर पूछ लिया जाए तो हम एचसीएफ निकालेंगे, स्मॉलेस्ट पूछता है तो एलसीएम निकालेंगे। सो 140, 176 और 264 का आपने एलसीएम, सॉरी एचसीएफ निकालना है, क्योंकि ग्रेटेस्ट पूछ रहा है, हाईएस्ट पूछ रहा है। क्लियर। सो इसका जब आप, सॉरी, अच्छा हाँ, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक सेकेंड, जब भी आपसे ग्रेटेस्ट पूछेगा, जब भी आपसे ग्रेटेस्ट पूछेगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर पैटर्न वही है, सेम वही है, बस यहाँ ग्रेटेस्ट नंबर पूछ रहा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो जो आपके डिवाइजर है उसको माइनस करेंगे 4 से, मतलब जो भी है रिमाइंडर उससे। फिर उसके बाद डिवाइजर 176 है, आप इसको डिवाइड करेंगे 6 से, क्लियर। फिर उसके बाद वन, अ, टू सिक्सटी फोर है, इसको आप माइनस करेंगे किससे, 9 से माइनस करना है ना। सो 140 माइनस फोर, 176 माइनस सिक्स, 264 माइनस नाइन। सो यहाँ पर इनका, अ, कितना आ रहा है सॉल्व करने पे, 140 माइनस फोर मीन्स 136, 176 माइनस सिक्स 170, 264 माइनस नाइन मीन्स 255। अब आप क्या करेंगे, अब आप इनका एचसीएफ निकालेंगे। क्या करेंगे, इनका एचसीएफ निकालेंगे। सो इनका एचसीएफ निकालने पर कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, 17 आ रहा है। बस यही question में पूछा था। इनका एचसीएफ आप निकाल लो 136, 170, 255 का। नहीं आ-, नहीं निकल पाएगा क्या एचसीएफ? देखो निकाल के भी बता देता हूँ मैं फैक्टर के हिसाब से। 136 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 की पावर 3 इंटू सेवनटीन। 170 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 इंटू फाइव इंटू सेवनटीन। दो सौ पचपन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 3 इंटू फाइव इंटू सेवनटीन, है ना। अब हाईएस्ट इसमें नंबर कौन सा है, 17 है तीनों में। क्या कॉमन है? बिल्कुल कॉमन है। तो बस यही इसका क्या हो जाएगा, हाईएस्ट कॉमन हो जाएगा। क्या आ गया, 17 आ गया। यही तो पूछा था हमसे, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ से correct. So the greatest number that can be divided 140, 176, 264, leaving remainder 469, है ना। वह ग्रेटेस्ट नंबर जिसको हम 140 से यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर हमें 4 मिल रहा है, 176 से कर रहे हैं तो 6 मिल रहा है, अ, 264 से कर रहे हैं तो 9 मिल रहा है। क्लियर हो गया, ऐसे करना है इन क्वेश्चनों को। क्लियर। अच्छा, अब आप लोगों में से बहुत लोगों को ये वाली एचसीएफ की मेथड समझ में नहीं आई होगी कि मैंने एचसीएफ कैसे निकाल दिया फैक्टर के थ्रू, है ना। सो नंबर सिस्टम के बाद हम लोग H C F and L C M के क्लास हम लोग स्टार्ट करेंगे, है ना। इसके बाद कौन सा टॉपिक है हमारा अगला, H C F and L C M. So उसमें मैं बताऊंगा कि इन्हें हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं, क्लियर, और क्या रूल्स होते हैं एच सी एफ और एल सी एम को निकालने के, क्लियर। ये सारी चीज़ें हम लोग एच सी एफ एल सी एम पढ़ेंगे, सो डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं है। इस पैटर्न के क्वेश्चंस भी हम लोग वहाँ पढ़ने वाले हैं, बट यहाँ पर आ गया है, ये दो स्लाइड में दो क्वेश्चंस आ गए थे, तो मैंने सोचा कि अभी चलो बता देते हैं, क्लियर, क्योंकि हम डिवाइजर और रिमाइंडर पढ़ ही रहे थे इसलिए। बट ये अभी हम एच सी एफ और एल सी एम में डिटेल में पढ़ने वाले हैं, सो डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं है, आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्लियर हो गया। चलिए, सो अभी के लिए हम लोग इतना रखते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा, देखो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है रिमाइंडर थ्योरम। नंबर सिस्टम में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका क्या, रिमाइंडर थ्योरम। यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। सो रिमाइंडर थ्योरम क्या है, अब जैसे कि आपको क्वेश्चन में कह दिया कि फाइंड द रिमाइंडर व्हेन, हमें क्या निकालना है, हमें शेषफल निकालना है, हमें रिमाइंडर निकालना है, किसका, टू की पावर थर्टी फोर डिवाइडेड बाय फाइव का। अब इसका हमें क्या निकालना है, रिमाइंडर। तो कैसे निकालेंगे, यदि ये टू बाय फाइव होता तो, तो मैं रिमाइंडर निकाल देता, रिमाइंडर कितना आता, टू आता, लेकिन यहाँ पावर थर्टी फोर है, तो अब हम कैसे रिमाइंडर निकालेंगे, तो इस चीज़ को अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। क्लियर हो गया। सो आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी, चीज़ें समझ में आई होगी। कमेंट बॉक्स में बिल्कुल यहाँ पर कमेंट करके बताइएगा कि आज की क्लास समझ में आई है या नहीं। नहीं आई है तो बिल्कुल कमेंट करिए कि सर समझ में नहीं आई है, प्लीज़ इसको एक बार दोबारा समझा दो। सो मैं नेक्स्ट क्लास में इसको दोबारा से समझा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। भले इसको दस बार समझाना पड़े, लेकिन आपको चीज़ें क्लियर होनी चाहिए सभी लोगों को, क्लियर। और अगर क्लास अच्छी लग रही है तो भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि हाँ सर सारी चीज़ें क्लियर हो रही है, क्लियर। चलिए, क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों में वीडियो क्लासेस हमारी जो हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा, फीडबैक दी दीजिए, दीजिएगा, और होमवर्क जो दिया है दोनों क्वेश्चन के आंसर दीजिएगा, है ना, कमेंट बॉक्स में। और एक चीज़ और क्या, हाँ, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, क्लियर। सो उसे भी देख लीजिएगा। और मैंने प्लेलिस्ट में DFCCIL के लिए रीजनिंग के टॉपिक्स मैंने वहाँ पर अपलोड कर दिए हैं, है ना। सो जैसा मैंने पढ़ा है एग्जैक्ट वैसे ही आपको DFCCIL के paper में आपको क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे, जितना मैंने अभी तक पढ़ाया है रीजनिंग में उतना, क्लियर। वो मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ, बट अभी भी अगर मैं उसको दोबारा पढ़ाऊँगा तब भी मैं वही पढ़ाऊँगा, क्लियर है। इसलिए दोबारा हम लोग हमारा क्यों टाइम वेस्ट करें, आप वही क्लासेस देखो, एग्जैक्ट वैसे ही क्वेश्चंस आएंगे। अभी जब मैं रीजनिंग के पी वाई क्यू करवाऊंगा previous year क्वेश्चंस, तो आपको एग्जैक्ट वैसे ही क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। सो रीजनिंग की प्लेलिस्ट में मैं अपलोड कर चुका हूँ, प्लेलिस्ट बना चुका हूँ DFCCIL रीजनिंग के लिए। सो आप लोग रीजनिंग की क्लासेस भी रेगुलर बेसिस पे देखिएगा। कहीं पर भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है। चलिए, सो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं इस वीडियो में, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।